नमस्ते, Suptgun Ek Kala इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बचे हुए चावल से यूनिक ऐसा नाश्ता बनाएंगे जिसे खाने खाने के बाद आप हमेशा चावल ज़्यादा ही डालेंगे। बचे हुए चावल के नाश्ते के लिए यहाँ पे मैंने दो कटोरी इतना चावल लिया है। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है ये। और ये चावल हम मिक्सर के जार में इसको पीस लेंगे अच्छे से। तो देखिए, इसमें पानी नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखिए। और इस नाश्ते के लिए दो आलू लिए हैं मैंने, ये इस तरह से इसका किस कर लिया है और पानी में डाला है ताकि वो काले ना पड़े। और जो हमने पेस्ट बनाने के लिए चावल डाले थे, इसका पेस्ट अच्छे से बन गया है। देखिए, इस प्रकार से पेस्ट बना लेना है हमको। और अभी इस पेस्ट में हमें जो आलू हमने छिलके रखे थे और जिसका किस बनाया था, उस किस से हमें पानी निचोड़ लेना है, अच्छे से धुल लेने हैं और ये इसमें डाल देने हैं। तो और अभी इसमें हमें हरा धनिया हरा धनिया थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा चाहिए इस नाश्ते में, बहुत ही टेस्टी लगते हैं धनिया के टेस्ट। और इसके साथ साथ हरे मटर, मोट, कड़ी पत्ता। अभी इसमें हमें मसाले भी ऐड करने हैं। तो देखिए, यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। और लहसुन और मिर्ची का ये दरदरा पेस्ट बनाया है, ये मिक्स करेंगे। थोड़ा सा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर, गरम मसाला भी थोड़ा सा डालना है गरम मसाला, क्योंकि आगे हम जो पप्पड़ का चूरा इसे लगाएंगे उसमें पप्पड़ में मसाले रहते ही है, तो थोड़ा सा मसाला ऐड करके ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए हमारे साथ ज़रूर जुड़े रहिए। दोनों हाथों को ऐसे तेल लगाकर इसे अच्छे से मिक्स करके इसे दूसरी मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद इस मिश्रण को बाइंडिंग आने के लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच चावल का आटा ऐड किया है। आप पोहे का आटा भी ऐड कर सकते हो। और इस प्रकार से इसका मिश्रण बना लेना है। अभी एक थाली लेके, थाली ले सकते हो, नहीं तो ट्रे भी लग सकते हो, ले सकते हो। और इस प्रकार से इसे तेल लगाना है और ये जो मिश्रण है इसको हमें इस प्रकार से सेट करना है। तो देखिए, दोनों हाथों से ऐसा स्प्रेड करके इसको सेट करना है और हमें आधा घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देना है। अगर आपको जल्दी हो तो आप पंद्रह मिनट के लिए या दस मिनट के लिए फ्रीजर में भी स्टोर कर सक-, सकते हो। और ऊपर से जो सफ़ेद तिल रहती है ये स्प्रेड कर देनी है। तिल डालने से और इसकी टेस्ट बढ़ जाती है। हम इस मिश्रण में तिल के अलावा और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। अभी नाश्ते के लिए घोल बनाएंगे। तो यहाँ पे घोल बनाने के लिए एक चम्मच इतना मैदा लिया है और इस मैदे में स्वादानुसार थोड़ा सा नमक डालना है, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। और इसमें अजवाइन मिक्स कर लेंगे। हाथों से क्रश करके अजवाइन मिक्स कर लेना है और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। ज़्यादा पानी एक साथ नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस प्रकार से इसका घोल बना लेना है। तो देखिए इस प्रकार से ये घोल बन गया है और अभी इसमें टेस्ट के लिए थोड़ा सा हल्का सा लाल मिर्च पाउडर यहाँ पे ऐड किया है मैंने। देखिए ये जो बेटर है इस प्रकार से रहना चाहिए। अभी इस घोल को ढककर हम कम से कम पाँच मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट के लिए ढककर साइड में रख देंगे। ये जो नाश्ता है इसको और टेस्टी और क्रिस्पी बनाने के लिए यहाँ पे घर में जो हमारे घर में papad अवेलेबल होते हैं वो papad लेके इसको मिक्सर में पीस लेके उसका इस प्रकार से पेस्ट बना लिया है मैंने। तो देखिए इस प्रकार से इसको दरदरा पीस लिया है। इससे बहुत टेस्ट बढ़िया लगती है। पूरे तीस मिनट हो चुके हैं। अभी इसे फ्रिज से बाहर निकाला तो देखिए बहुत ही बढ़िया वो मिश्रण सेट हो गया है और ये घोल को भी पंद्रह मिनट हो चुके हैं। ये भी बहुत बढ़िया बन चुका है और फ्रिज में रखने की वजह से इस मिश्रण के हम स्लाइसेस बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही टेस्टी नाश्ता लगता है ये। तो इस प्रकार से स्लाइसेस कर लिए हैं। आप किसी भी शेप में इसे कर सकते हो। यहाँ पे मैंने स्क्वायर में कुछ शेप स्क्वायर में किए हैं और कुछ समोसे जैसा शेप दिया है इसको। तो देखिए इस प्रकार से शेप मैंने बना लिए हैं। अभी जो मैदे का घोल हमने बनाया था उसमें एक स्लाइस उठाकर इस प्रकार से मिक्स कर लेना है और क्रिस्पी आने के लिए जो क्रिस्पी बनते हैं इसके लिए हमें जो पपड़ वाला चूरा हमने बना लिया था इसमें डिप कर लेंगे। इस प्रकार से डिप कर लिए हैं। ये स्लाइसेस हम दो दिन तक स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे तेल भी गर्म हो चुका है। तेल में इसे फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ा सावधानी से फ्राई करना है। देखिए गैस की फ्लेम हमें मीडियम पे रखनी है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं करनी है, नहीं तो जल जाएंगे। बहुत ही टेस्टी और यूनिक नाश्ता है ये। अभी पलटते वक्त थोड़ा सा आराम से पलटना है। देखिए थोड़ा सा आराम से पलट कर इसका कलर आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आया है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और देखिए इस प्रकार से ये जो हमारा चावल का नाश्ता है ये बनके तैयार हो गया है। अभी इसे गार्निशिंग के लिए यहाँ पे मैंने टोमेटो सॉस लेकर ऊपर से थोड़े से जो बारीक सेव रहते हैं उससे गार्निशिंग किया है और हरा धनिया डालकर इसको गार्निशिंग कर लिया है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए आपके किचन में और कैसा बनाए नाश्ता कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसे ही यू, यूनिक और अलग अलग nashtarecipe देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और Suptgun Ek Kala इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलिए। तो देखिए अंदर से भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। यहाँ पर मैंने सब नाश्ता तैयार कर लिया है। अगर आप चाहो तो इसे फ्रिज में स्टोर करके जब आपको चाहे या टिफ़िन में देने का मन करे तब आप तल सकते हो और इसका मज़ा ले सकते हो।